हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब करना हमारी चैनल को और सपोर्ट करते रहना। काफ़ी लोग ऐसे हैं जो सिर्फ सिर्फ देखते हैं, वॉच करते हैं, लेकिन सब सपोर्ट नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करते रहिए, ठीक है? क्योंकि हम बहुत कोशिश कर रहे हैं आपके लिए, इतना अच्छा मटेरियल बना रहे हैं हम आपको, ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई भी परेशान ना हो। हम ताकि उससे हमें जो है, अगर आप लाइक करोगे हमें मोटिवेशन मिलती है, हमें हौसला अफजाई मिलती है, ठीक है? तो जो आज का हमारा वीडियो रहेगा, आपको पता है, आप जैसे आपको जानते हैं कि हमने तीन वीडियोस जो है वो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल पे डाले हैं और आज हमारा फोर्थ लेक्चर जाएगा जो कम्प्लीटली Gandhian era पे हो जाएगा। मतलब गांधी के जो, गांधी जी के जितने भी मोमेंट्स हैं उन पे हम आज डिस्कस करेंगे, ठीक है? तो आते हैं अपने लेक्चर पे। Gandhian era में क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल को पता होना चाहिए कि गांधी जी जो है वो कब आए इंडिया में, ठीक है? तो गांधी जी जो है वो इंडिया में आए थे नौ जनवरी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, 1915, ठीक है, क्लियर। नाइन्थ ऑफ जनवरी 1915 को आ, Mahatma Gandhi जी जो है वो साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे और इसी डे को हम बोलते हैं एनआरए डे, इसी डे को हम सेलिब्रेट करते हैं as N R N R I day, ठीक है। तो ये कहाँ से आए थे? जब ये साउथ अफ्रीका में थे तो इनका आश्रम जो वहाँ पे था वो कहाँ पे था? वो था टॉलस्टॉय पे। कहाँ? टॉलस्टॉय। और जो गांधी जी को वहाँ पे फेलो था, यानी जो गांधी जी को वहाँ पे मूवमेंट जो गांधी जी चला रहे थे इंडिया के लिए, उनका जो सपोर्टर था वहाँ पे, उसका नाम क्या था? वो था पोलाक। क्लियर दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बेसिक चीज़ें हैं वो। तो उनका नाम था पोलाक। तो गांधी जी का जो है वो जन्मदिन कब था? वो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, क्लियर। और उनका असैसिनेशन कब हुआ, यानी इनका, इनकी डेथ कब हुई? वो हुई 30 जनवरी 1948। ये कुछ बेसिक चीज़ें थी। तो जब गांधी जी यहाँ आए, यहाँ पे इन्होंने अपना जो आश्रम बनाया वहाँ का, वह कहाँ पे था? साबरमती, गुजरात में, ठीक है। तो जो ही गांधी जी यहाँ पे आए तो इन्होंने जो है मूवमेंट चलाई यहाँ। तो सबसे पहली मूवमेंट जो थी वो था चंपारण मूवमेंट, ठीक है दोस्तों। तो ये इसका वेन्यू का था, कहाँ था दोस्तों? ये बिहार में था, एक जगह चंपारण। वहाँ पे क्या था, वहाँ पे वो किसान ब्रिटिशर जो थे, ये जो अंग्रेज थे, वो किसानों को वहाँ पे बोल, बोलते थे कि आप हमारे लिए जो है इंडिगो की फसल जो है वो आप उगाओ और आपको हम ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा देंगे। वो क्या था, जो मतलब वो एक किस्म की नील साबुन जैसी थी ना दोस्तों, वही था, वो फसल था। तो वो उगाते थे, लेकिन उनको लास्ट में फसल जो मुआवजा था, जो उनके साथ प्रॉमिस किया जाता था, वो नहीं दिया जाता था। उससे क्या होता था, ब्रिटिशर्स को ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्शन होता था, क्योंकि इंडिगो की जो उस टाइम जो वो वैल्यू थी वो बहुत ज़्यादा थी। तो ब्रिटिशर्स उसको एक्सपोर्ट करते थे और उनको रेवेन्यू, रेवेन्यू जो है वो कलेक्ट ज़्यादा होता था। बट वो इनके साथ चीटिंग करते थे मजदूरों के साथ जो बिहार में थे।
तो उनको वो अपना मुआवजा नहीं देते थे। तो इसी कारण गांधी जी ने वहाँ जाके एक मूवमेंट चलाया जिसका नाम है चंपारण मूवमेंट। तो क्वेश्चन आपसे कभी पूछता है what is what was the first movement of Gandhi ji, it was Champaran movement. और कभी-कभी क्वेश्चन आपसे ये पूछता है कि जो जो चंपारण मूवमेंट के लिए गांधी जी को बुलाया किसने था, तो उसका नाम क्या था, राम कुमार शुक्ला। शुक्ला ने बुलाया था, इनवाइट किया था गांधी जी को कि आप यहाँ आइए और इनसे बात कीजिए, ठीक है। उसके बाद ये कब था, 1917 में इसने ये चलाया था, क्लियर। उसके बाद जो है नेक्स्ट मूवमेंट वो था खेड़ा मूवमेंट। खेड़ा मूवमेंट में क्या था, ये गांधी, अ, अहमदाबाद में था, गुजरात के, ये स्टार्ट हुआ, वहाँ से महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया खेड़ा मूवमेंट। और इसका ये वहाँ पे भी क्या होता था, ये जो मिल्स थी, इंडस्ट्रीज थी दोस्तों, वहाँ पे मजदूरों को बोला जाता था कि आप ओवर टाइम काम करो, दिन रात काम करो और आपको जो है प्रॉफिट हम ज़्यादा देंगे, यानी आपका जो, अ, क्या कहते हैं उसको, रिवार्ड ज़्यादा देंगे और आपको हम मतलब सैलरी में इंक्रीज करेंगे जितना आप लेट काम करोगे। बट ऐसा होता नहीं था, यहाँ से 8 से 9 मंथ्स के सैलरी जो है वो वर्कर्स को नहीं दिए जाते थे, ठीक है। तो गांधी जी ने यहाँ आके एक मूवमेंट स्टार्ट किया जिसका नाम है खेड़ा मूवमेंट। और ये कब स्टार्ट की थी इसने, 1918 में। और यहाँ पे ही गांधी जी ने एक एसोसिएशन बनाया लेबर का। गांधी जी ने बोला यार आप एक एसोसिएशन बनाओ अपने लेबर्स की, ताकि जो भी आपको कोई भी कभी को, कोई प्रॉब्लम फेस करोगे तो आप जाके पूरे वर्कर जो है आप बटे हुए हो, आप एक एसोसिएशन बनाओ, तो उसका जो हेड होगा या कुछ मेंबर्स होंगे वो जाके ब्रिटिशर्स के साथ बात करेंगे और आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे भी इन्होंने एक एसोसिएशन बनाया लेबर एसोसिएशन का, गोर मजदूरों के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है non cooperation movement. Non cooperation movement का स्टार्ट कब हुआ, ईयर था 1920 से लेकर 1922। क्यों? क्योंकि 1919 में जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ वो अभी हमने डिस्कस नहीं किया, वो हम अलग से करेंगे क्योंकि ये Gandhian era चल रहा है। तो 1919 में जलियांवाला बाग मैसेकर था तो वो गुस्सा था लोगों में, तो गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो स्टार्ट किया, ठीक है, 1920 से 1922 तक। उस समय वाइसराय जो था वो था लॉर्ड चैम्फस चेल्म्सफोर्ड, क्लियर। ये कभी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ 1 अगस्त 1922 जब बाल गंगाधर तिलक का जो है वो डेथ हुई उसी दिन। तो यहाँ से ही स्टार्ट किया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। इसका मोटिव ये था कि हम ब्रिटिशर्स के साथ कोई कॉपरेशन नहीं करेंगे, हम कपड़ा अपना सोएँगे, अपना लगाएँगे, खाएँगे भी अपना, ठीक है, पूरा कॉपरेट कुछ भी नहीं करेंगे ब्रिटिशर्स के साथ, ठीक है। तो फिर ये 1922 में कैसे खत्म हो, ये मैं आपको यहाँ पे भी बताऊँगा और आगे भी बताने की कोशिश करूँगा। ये जो चारी चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ, गोरखपुर एक जगह थी यूपी में, तो वहाँ पे एक चौरी चौरा चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ। वहाँ पे क्या था, वो पुलिस स्टेशन था, तो वहाँ पे लोगों ने गुस्से में आकर वहाँ पे आग लगा दी और उसमें 22 लगभग 22 पुलिस अफसर जो है, पुलिस सोल्जर जो थे, वो उनकी डेथ हुई, वो आग में पूरे जल गए, ठीक है। तो वो सारे के सारे ब्रिटिशर्स थे। तो उस वजह से गांधी जी ने इसको विड्रा किया, यानी इसको ने बोला कि अब मैं नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के साथ नहीं हूँ, क्योंकि मैं मुझे वायलेंस नहीं चाहिए, मैं पीसफुली सब कुछ प्रोटेस्ट्स वोटेस्ट जो प्रोटेस्ट हैं मैं पीसफुली करना चाहता हूँ। बट फिर जब नॉन वायलेंस हो गया तो फिर गांधी जी ने इससे विड्रा किया, अपने आप को अलग कर दिया, ठीक है। अब कुछ फैक्टर्स भी है दोस्तों इस गांधी जी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से लेकर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुस्लिम, पहला मुस्लिम पहला मुस्लिम कौन था जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में जिसको अरेस्ट किया गया, who was the first Muslim, वो था मोहम्मद अली, मौलाना मोहम्मद अली। कौन था? मौलाना मोहम्मद अली। और दोस्तों हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी इसमें ज़्यादा हुई, डेवलप हो गई हिंदू मुस्लिम यूनिटी। इस मूवमेंट की वजह से हिंदू मुस्लिम आपस में बिल्कुल अच्छे तरीके से इकट्ठे जो है वो लड़ने लगे ब्रिटिशर्स के साथ। दूसरे, दूसरा ये फैक्ट ये है कि ये जो रविंद्रनाथ टैगोर थे, रविंद्रनाथ टैगोर, उन्होंने नाइटहुड का जो टाइटल था उनको दिया गया था, नाइटहुड का टाइटल वो उन्होंने वापस कर दिया, ठीक है। और इसी तरह गांधी जी जो ने, गांधी जी ने क्या किया था, गांधी जी को कौन सा टाइटल दिया गया था, केसरे हिंद, उन्होंने केसरे हिंद का टाइटल वापस दिया, ठीक है। तो अब कभी क्वेश्चन पूछता है कि ये जो रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड का टाइटल जो है वो किसने दिया, वो दिया था जॉर्ज फिफ्थ ने। ये वही जॉर्ज फिफ्थ है जो दिल्ली दरबार में गेस्ट थे, ठीक है। इस तरह गांधी जी को कैसर हिंद किसने टाइटल दिया था, वो था लॉर्ड हार्डिंग। क्यों दिया गया था गांधी जी को लॉर्ड ये कैसर हिंद? क्योंकि साउथ अफ्रीका में भी जो गांधी जी के का रोल था मूवमेंट्स को चलाने का, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था, वो काफ़ी मतलब अच्छा था, तो इस वजह से इसको हिंद दिया गया था केसर हिंद, यानी हिंद का, हिंद को पहचान, हिंद की पहचान, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, 1930 से लेकर 6 अप्रैल 1930 तक, 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 तक एक मूवमेंट चलाई जाती है जिसका नाम है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। दोस्तों इसको हम कहते हैं साल्ट सत्याग्रह और दांडी मार्च। इसमें क्या था, जब ब्रिटिशर्स को लगा कि ये जो इंडियंस हैं इन्होंने पूरा हमसे बाइकाट किया है, ये कोई हमारे जो प्रोडक्ट्स है वो नहीं ले रहे हैं, हमारी आइटम्स जो है वो यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम नमक पे जो है, नमक तो इनको खाना ही खाना है, अब हम नमक पे ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूल करवाएँगे ताकि ये बाकी प्रोडक्ट्स भी फिर हमारे यूज़ करेंगे। लेकिन इसका भी सोल्यूशन गांधी जी ने निकाला था। तो इन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट किया। कहाँ से स्टार्ट किया था? अपने आश्रम साबरमती आश्रम से, कहाँ तक? दांडी कोस्टल एरिया है वहाँ तक। तो फर्स्ट जब ये स्टार्ट किया था, ये 24 दिन का सफ़र था, ठीक है दोस्तों। फर्स्ट जब गांधी जी ने, गांधी जी ने स्टार्ट किया तो उस समय सिर्फ 49 पीपल साथ थे, और जब ये दांडी के कोस्टल एरिया में पहुँचे तो वहां पे कितने थे, 50,000 लोग इनके साथ मिले हुए थे। तो काफी इंपॉर्टेंट रहा। तो गांधी जी ने वहां जाके एक समंदर में अपना हाथ डाला और वहाँ से नमक को छेला और उससे फ़िल्टर किया और हम उन्होंने बोला कि अब हम नमक भी हमारा अपना ही होगा, हम अपना ही नमक यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद इतना काफ़ी है दोस्तों आज का जो लेक्चर है। अभी राउंड टेबल समिट्स हैं आने वाले वीडियोस में, वो हम नेक्स्ट वीडियो में ये डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ आप शेयर करते रहिए और चैनल को सपोर्ट करते रहिए। Thank you so much, bye bye, God bless you all.